Hello everyone, 26th August नो जो लो वेज अलमाइस हों दियां उस ते रेलेटेड अपडेट सान्या कि 26th of September नो जो लो वेज अलमाइस हों गियां उसनो प्रोसेस नहीं कीता जाओ सो फिस्ट आप देख देयां कि की अपडेट सान्या सो जो एक्चल देवेज चेंजिस आन्या एंनों आदे की इंपक्ट सो सकते उस चेंजिस थी सो इसनु अपफा पहला डेटेल देवेच रीवीव करते हैं ओके सो जो 26th of August नो 2024 नो जो नमियाद चेंजिस आन्या अपडेट सान्या लो वेज दी आलमाइस नो लेके सो फर्स्ट आफ आल था अपनो ए जानना जरूरी है कि जो आलमाइस हों दियां उस तेवे तेन वेज कैटेगरी सुन दियां इस ते विच जो लो वेज आन्या इस तियां जो चेंजिस नियां इंप्लेमेंटेशन दी चेंजिस आन्यां के डियां के डियां इंपक्स केडें इंपक्स हों गेजो 26th of September दो इंप्लीमेंट हों गे तो इसनो अपन दीटेल देविच इसक्शन कर देयां जो एफटेंबर 26 2024 देविच ये चेंजिस आनियां जो फर्स चेंज होगी तो बीच गर्मेंट ऑफ अँप्लीमेंट की ते जो इस देविच इस दे विच कोईश एक्शेप्शनज वी इंप्लीमेंट कीती हैं जिस्ते बीच seasonal and non-seasonal jobs जो food security sectors देविच for example agriculture food processing, fish processing as well as in construction and healthcare so जो job sectors इस देविच जो jobs इस sectors देविच हो दिया उस देविच उनना नो exceptions दिती गई है कि even जी हो थे unemployment rate 6% और higher होगा फिर विचो low wage LMIS इस sectors देविच अप्रूफ हो सकनी हो जो second implementation हो जो second point हो उस देविच मेंचिन की थे employers will be allowed to hire no more than 10% of their total workforce through the TFW program so TFW is a temporary foreign worker program just देविच LMIA based थे applicants work permit मिल दा और फिर वह अपनी job continue कर सकते हैं अपने employer नाथ, so जो पहला is the capacity that was 20% but उस नो reduce करके उस दा half कार देता गया, so जो total number of workers होंगे किसे भी तो उस दे सर्फ 10% ही low wage stream देविच कम कर सकते हैं and इस दे विच भी exceptions देती हैं गया, similar streams नो लेके, जो की food security sectors देविच है, agriculture, food processing fishing, healthcare and construction and जो third point है, which is also equally important point maximum duration of employment for workers, so जो low wage streams हो, जो जो work permit होगा होनो हो, सिर्फ one year दा ही issue किता जाओगा, पहला जो work permit होंदे सी, और two years दे issue होंदे सी, बट उस नो reduce करके हों सिर्फ one year दा कर देता जाओगा इस दे विच एक अनदर challenge है जे डे currently आस टाइम दे उपर work कर रहे है उनना दे work permit extensions भी बहुत जादा challenging हो जानी है जे ओहो exceptions दे विच नहीं होंदे, यहां फिर बाकी दे जो implementations है, जे उस rules दे according नहीं होंदा, ता उनना दे जो extensions है, ओह भी बहुत जादा challenging होंगिया So, जो 26th of September तो इस हारी है changes implement हो जानी है, उस तो बाद further details भी होंदे chances है गया उस date तो बाद, so another important point हा, इस LMIS दे related कि जो LMIS दे implementation है, जो changes आना यह low wage stream दे वेच आना, low skill stream दे वेच नहीं आना, so which means, कि लेट से, जे तुसे कोई general worker दी job भी कर दे हो, and या फिर server दी job कर दे हो, या tier 4 और 5 दी position भी हो, but उस दे वेच जे तो नो जो pay scale और median wage दा मिलदा पया ता थोड़ी LMIS प्रसेस हो जोगी, and on the other hand, जे तुसी कोई high scale job कर दे हो, let's say, तुसी tier 2 दे वेच हो, या tier 3 दे वेच हो, but जो थोड़ा pay rate पर आवर दा, वो थोड़ा low wage stream दे वेच आ रहागा, या तो नो जो थोड़ी median wage बांदिया, या उस तो लोग pay कीता जा रहागा, ता उस दे वेच थोड़ी LMIS प्रसेस नहीं होगी, so इस करके या बहुत important होगा, कि जो थोड़ी पे रेट मिल रहागा, पर आवर बेस दे उपर, वो किन्ना मिल रहागा, जे तुसी future दे वेच फ़दर extensions भी लेनी है, in case थोड़ी कोले जो work permits सा इस time देते हो, LMIS supported हो, so इस करके इस गालदात या राखे चले हो, कि जो थोड़ी LMIS हो फदर extension हो सकती है, but वो हो median wage दे वेच आनिया चाहे दिया, so जे थोड़ी कोई भी हो doubts हो, feel free to reach out to us, till then good luck and take care.